देखिए स्टूडेंट, आज हम एक और चीज़ें करते हैं। देखो ध्यान से बेटे, क्या है ये ADJUSTMENT। ये ADJUSTMENT है provision for discount on debtor. बेटे आपको पता है कि हमें डेटर से क्या चाहिए, हमें डेटर से पैसा चाहिए, ठीक है बच्चे। अब डेटर से पैसा जल्दी चाहिए, सही टाइम पे चाहिए, तो हम उसको एक ऑफर देते हैं जो क्या कहलाता है, discount कहलाता है। बेटे ये जो discount होता है ना, ये discount क्या होता है, ये कैश discount होता है, सही है। अब इसकी कैश discount जो हम देते हैं उसके लिए हमने क्या रखा होता है, एक प्रोविज़न रखा होता है कि भैया उससे जो भी नुकसान होगा, जो हम उसको discount दे रहे हैं, उसके लिए हमने एक प्रोविज़न बना के रखा होता है। अब ये जो प्रोविज़न होता है, ये प्रोविज़न क्या कहलाता है बच्चे, ये प्रोविज़न कहलाता है provision for discount on debtor, ठीक है बच्चे। ये चीज़ समझिए ध्यान से। इसके बारे में एक चीज़ बताता हूँ। इट इज़ अ, देखिए, it is a normal practice in the business. बेटे ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस होती है in the business to allow cash discount, जो हम क्या करते हैं, कैश discount अलाउ करते हैं, ठीक है बच्चे, to those debtor from whom the payment is received promptly or with in a fixed period. बेटे ध्यान से समझो, हम ये चाहते हैं कि उनकी तुरंत पेमेंट हो जाए promptly और फिक्स टाइम पीरियड में पेमेंट हो जाए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उनको एक कैश discount दिया जाता है, ठीक है। अब उस कैश discount को, सही है, लॉस को बियर करने के लिए हम क्या करते हैं, एक प्रोविजन बना के रखते हैं जिसका नाम क्या होता है, provision for discount on डेटर। बात समझ रहे हैं, ये डेटर से रिलेटेड होता है। अब बड़े ध्यान से समझिएगा, इसको ADJUSTMENT को किस तरीके से सॉल्व आउट करते हैं फाइनल अकाउंट के अंदर, इसको समझते हैं मेरे बच्चे। इसकी एक एक सिचुएशंस को देखते हैं और ये देखते हैं कि किस तरीके से सिचुएशंस को सॉल्व किया जाता है। देखो ध्यान से, सबसे पहले आपका फर्स्ट सिचुएशन लेके चलते हैं। अब इस फर्स्ट सिचुएशन में आप सबसे पहले देखो ध्यान से, हमें ट्रायल बैलेंस के अंदर क्या दे रखा है बेटे, डेटर दे रखे हैं। दूसरी चीज़ क्या दे रखी है, बैड डेब्ट्स दे रखे हैं, और तीसरी चीज़ क्या दे रखी है, प्रोविजन दे रखे हैं। तो मैंने बेटे आपको पहले ही बता चुका है, जब ये दोनों चीज़ें आपको ट्रायल बैलेंस में दे रखी होती है तो आप इसको क्या बोलते हो, ओल्ड। तो ये ओल्ड बैड डेट्स हो गया, ओल्ड प्रोविजन हो गया। बात समझ रहे हैं। आगे चलते हैं बच्चे, फिर हमें फर्दर बैड डेट्स भी दे रखे हैं बच्चे, और हमें क्या कह रखा है, हमें कह रखा है मेक अ प्रोविजन, एक प्रोविजन बनाना है। कितना प्रोविजन बनाना है, थ्री परसेंट। किसके ऊपर, डेटर के ऊपर। तो बेटे ये दोनों चीजें नीचे दे रखी हैं, तो ये हमारे लिए क्या हो गया, नो न्यू हो गया। बेटे बात यहाँ से समझ में आ गई। अब बड़े ध्यान से समझो आगे क्या चीज दे रखी है। आगे कहता है कि make a provision discount on debtor. Discount on debtor पे से ये एक प्रोविजन बनाना है, कितना परसेंट बनाना है, दो परसेंट। तो ये दो परसेंट आपका अलग से डेटर दे रखा है। तो अब इस तरीके की जो ADJUSTMENT को कैसे सॉल्व आउट करना है वो बड़े ध्यान से समझनी है। तो सबसे पहले बेटे आप ध्यान से समझो कि हमें जो है प्रोविजन की वैल्यू निकालनी है कि प्रोविजन कैसे निकालते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि भैया सबसे पहले आपने लिखना है डेटर। तो आपके पास डेटर कितने हैं, यह एक लाख एक हजार, सही है जी। इसमें से लेस करो, क्या लेस करो सर, फर्दर बैड डेट्स। तो फर्दर बैड डेट्स माइनस कर देते हैं, वो कितने हैं, वन थाउजेंड रुपीज़। तो कितना अमाउंट आया, ये अमाउंट आ गया एक लाख रुपए। बात समझ रहे हैं। अब इसके ऊपर आपने क्या बनाना है, न्यू प्रोविजन। तो न्यू प्रोविजन एक लाख पे बनाइए, एक लाख पे न्यू प्रोविजन कितना बनता है बेटे, ये कितना है आपका थ्री परसेंट। तो थ्री परसेंट आपने बनाया तो कितना निकल के आया, ये अमाउंट आ गया थ्री थाउजेंड। बात समझ में आ रहे हैं। तो ये जो थ्री थाउजेंड है, यानी कि ये वाला जो प्रोविजन निकल के आया सर, ये निकल के आ गया है थ्री थाउजेंड। तो आपके पास अब बहुत सारी चीज़ें आ चुकी हैं, ये दोनों ओल्ड आ चुके हैं और न्यू की वैल्यूज़ भी आ चुकी है। सर ये दो परसेंट की वैल्यू कैसे निकालते हैं, अब बड़े ध्यान से समझिएगा बच्चे, इसको समझिए। अब ये जो वन लाख है ना, ये वन लाख जो आपका अमाउंट आया है माइनस करने के बाद, तो उसके बाद ये जो थ्री थाउजेंड आपने न्यू प्रोविजन निकाला है, इस थ्री थाउजेंड को यहाँ से माइनस करेंगे तो ये थ्री थाउजेंड आपका यहाँ से माइनस होगा, तो ये जो अमाउंट निकल के आया दिया नाइन्टी सेवन थाउजेंड। इस नाइन्टी सेवन, बड़े ध्यान से समझिए बच्चे, देखो ध्यान से, हमने फर्दर बैड डेब्ट्स माइनस करने हैं, फिर उस फर्दर बैड डेब्ट से जो अमाउंट निकल के आएगा उस पर आपने न्यू प्रोविजन बनाना है, फिर देन न्यू प्रोविजन को माइनस करना है, जो अमाउंट निकल के आएगा ये होगा आपका discount on डेटर, जिस पे आपने क्या निकालना है, सही है जी, परसेंटेज निकालनी है। तो नाइन्टी सेवन थाउजेंड पे आप टू परसेंटेज निकालेंगे, तो टू परसेंटेज आपने ये निकाला, तो ये अमाउंट आ गया आपका zero four एंड नाइनटीन। तो ये अमाउंट आपका ये निकल के आ गया। बड़े ध्यान से समझिएगा मेरे बच्चे कि किस तरीके से आपने कैसे कैसे अमाउंट निकाला है। तो डेटर में से आपने फर्दर बैड डेब्ट्स माइनस करे, फर्दर बैड डेब्ट्स में न्यू प्रोविजन माइनस करा, देन जो अमाउंट आया उसके ऊपर आपकी डिस्काउंट की वैल्यू निकल के आएगी जो आपने निकाला था। अब आपके पास सारे अमाउंट की वैल्यू निकल के आ चुकी है। अब हम इन्हें फिलअप करते हैं। अब बड़े ध्यान से समझिएगा हम कैसे करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, प्रॉफिट एंड लॉस में लिखना है। तो प्रॉफिट एंड लॉस में आप क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे टू बैड डेब्ट्स, जो आपके ओल्ड बैड डेब्ट्स हैं। तो पुराने बैड डेब्ट्स कितने हैं, टू थाउजेंड। तो बेटे आपने क्या लिखना है, यहाँ पर लिखना है टू थाउजेंड रुपीज़। अब ये टू थाउजेंड रुपीज़ इसमें ऐड करना है मेरे बच्चे, क्या ऐड करना है, फर्दर बैड डेट्स। तो ऐड कर देते हैं फर्दर बैड डेट्स। अब फर्दर बैड डेट्स कितने हैं मेरे बेटे, आपके हैं वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये आ गए आपके वन थाउजेंड रुपीज़, ये ऐड कर लिया। इसमें क्या ऐड करना है मेरे बेटे, इसमें ऐड करना है आपने न्यू प्रोविज़न। तो न्यू प्रोविज़न ऐड कर लेते हैं। तो हमारा न्यू प्रोविज़न कितना है, न्यू प्रोविज़न आपने निकाला था थ्री थाउजेंड रुपीज़, तो ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपने ऐड कर लिया। तो ये अमाउंट आपका कितना बना, ये अमाउंट बना आपका सिक्स थाउजेंड रुपीज़। ठीक है मेरे बच्चे, सिक्स थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसमें से लेस करना है। क्या लेस करना है, ओल्ड प्रोविज़न। तो आपने लेस करा बच्चे ओल्ड प्रोविज़न। अब ये ओल्ड प्रोविज़न कितना है चेक कर लो मेरे बेटे। ओल्ड प्रोविज़न है आपका फाइव थाउजेंड, तो आपने ये माइनस कर लिया यहाँ से, तो ये अमाउंट माइनस करा फाइव थाउजेंड रुपीज़। ये वैल्यू कितनी निकल के आ गई, वन थाउजेंड रुपीज़। ये आपकी वैल्यू निकल आ गई। अब ये जो आपका दे रखा है, क्या दे रखा है, discount on debtor, provision on discount, सही है ना। तो ये आपने अलग से दिखाना है। तो आप यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे टू discount on डेटर। ठीक है मेरे बेटे, ये जो डेटर की वैल्यू है कितना, नाइनटीन फोर्टी, ये आपने यहाँ पर शो कर देनी है नाइनटीन फोर्टी। बात समझ में आ गया। इस तरीके से ये पुरानी चीज़ें हैं और ये आपने इस तरीके से शो ऑफ करना है। बात समझ गए। अब आपने क्या करना है, बैलेंस शीट में कैसे शो करते हैं बड़े ध्यान से समझिए। तो आपने सबसे पहले लिखना है मेरे बेटे डेटर, डेटर का उसका ओरिजिनल वैल्यू देखिए कितना है, एक लाख एक हज़ार रुपये। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इसकी वैल्यू को पुटअप करना है। तो ये पुटअप करिए आपने, तो यहाँ पर आपके पास आ गया एक लाख एक हज़ार रुपये। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसमें से माइनस करना है। क्या माइनस करना है, बैड डेप्ट्स, जो आपके बैड डेप्ट्स हैं। तो आपके बैड डेप्ट्स कितने थे चेक कर लो। न्यू बैड डेप्ट्स हैं आपके वन थाउजेंड रुपीज़, तो आपने ये वन थाउजेंड रुपीज़ माइनस करना है। तो लेस करा आपने ठीक है, लेस करा बैड डेब्ट्स, कौन से वाले, न्यू वाले, सही है जी। ये कितना अमाउंट आ गया, वन थाउजेंड रुपीज़। इसमें से अमाउंट माइनस करने के बाद आपकी अमाउंट कितना निकल के आ गया, एक लाख रुपए। ठीक है मेरे बच्चे, अब आपने चेक करना है कि आपने इसमें से माइनस करना है न्यू प्रोविजन। न्यू प्रोविजन कितना बनाया था, थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो अब हम यहाँ से माइनस करते हैं, तो लेस कर लीजिए आप न्यू प्रोविज़न। तो न्यू प्रोविज़न लेस करा थ्री थाउजेंड रुपीज़, ये अमाउंट कितना आ गया मेरे बेटे, ये आ गया नाइन्टी सेवन थाउजेंड। ठीक है मेरे बेटे, अब इसमें से आपने क्या करना है, लेस करना है ये DISCOUNT ON DEBTOR। तो ये माइनस करा आपने, तो ये लेस कर रहे हैं आप, less provision on discount on debtor, ये कितना है मेरे बेटे, नाइनटीन फोर्टी, सही है। अब ये माइनस करेंगे आप तो नाइनटीन फोर्टी माइनस करने के बाद आपकी वैल्यू कितनी आएगी, नाइन फाइव जीरो सिक्स जीरो। बात समझ में आ गई। तो ये ध्यान रखिए, यहाँ पर आपने ये चीज़ माइनस करी, ये चीज़ माइनस करी और ये चीज़ माइनस करी, यानी कि न्यू बैड डेट्स माइनस हुआ, न्यू प्रोविजन माइनस हुआ और new discount on debtor minus हुआ, देन ये अमाउंट निकल के आ गया। बात समझ में आ गई। इस तरीके से आपने इन सिचुएशंस को हैंडल करना है। अब देखिए ध्यान से आगे समझते हैं एक नई सिचुएशन। अब देखो इस तरीके से हमें एक चीज़ दे रखी है, यहाँ पर क्या दे रखा है उसे समझते हैं बेटे। हमें क्या दे रखा है, डेटर दे रखा है, ठीक है, ये डेटर की वैल्यू दे रखी है, बैड डेट्स दे रखे हैं और provision for discount on debtor दे रखा है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था, जब ये चीज़ इस तरीके से दे रखी होती है तो बेटा ये क्या हो गया, ओल्ड हो गया, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये चीज़ें नीचे दे रखी है, फर्दर बैड डेट्स भी दे रखे हैं और provision for discount on debtor, सही है, कितना है, तीन परसेंट, ये भी आपको दे रखा है। तो ये मेरे बच्चे ये दोनों चीज़ें क्या हो गई, ये दोनों चीज़ें न्यू हो गई। बात समझ में आ गया। अब ये जो चीज़ है आपका provision for discount on debtor, sir ये तो पहले की तरह सवाल हो गया, वेरी गुड। अब इसे समझते हैं कि सर इस सिचुएशन को कैसे लिया गया है। तो बच्चे मैंने पहले ही आपको बताया था, सबसे पहले आप न्यू प्रोविजन की वैल्यू निकालो। तो न्यू प्रोविजन की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो आप क्या करेंगे, डेटर लिखेंगे। डेटर की वैल्यू कितनी है सर, डेटर की वैल्यू है एक लाख एक हज़ार। इसमें से सर लेस करिए, क्या लेस करना है, न्यू बैड डेट्स। तो न्यू बैड डेट्स माइनस करें, ये कितने बच्चे, एक हज़ार। क्या वैल्यू निकल के आ गई, एक लाख रुपए, ठीक है। इसमें से सर इस एक लाख पे क्या बनाना है, प्रोविजन, इस एक लाख पे प्रोविजन बनेगा, ठीक है बच्चे। अब बनाया आपने प्रोविजन, ये प्रोविजन है, ठीक है। एक लाख पे कितना परसेंट, तीन परसेंट, तो एट द रेट ऑफ तीन परसेंट क्या वैल्यू निकल के आ गई, तीन हजार रुपये। तो बच्चे ये वैल्यू कितनी निकल के आ गई, ये तो निकल गई सर थ्री थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अब ये वैल्यू कितनी आ गई, नाइन्टी सेवन थाउजेंड। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसके ऊपर क्या बनाना है आपने, DISCOUNT ON DEBTOR। तो DISCOUNT ON DEBTOR कितना हो गया, ये हो गया provision discount on debtor इसका टू परसेंट। तो at the rate of two percent इसके ऊपर निकालेंगे तो क्या वैल्यू निकल जाएगी, नाइनटीन फोर्टी। ये वैल्यू निकल के आ गई आपकी। बात समझ रहे हैं? अब बड़े ध्यान से सुनिए कि आपके पास ये वैल्यू भी आ गई और ये वैल्यू भी आ गई, ठीक है। तो मैंने आपको क्या समझाया था कि आपने एक चीज़ समझनी है कि जब आपके पास इस तरीके से कोई वैल्यू निकल के आती है तो आप इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो आपने कैलकुलेशन करके रखनी होती है। तो मैंने कहा कि आप जब आप लिखेंगे तो सबसे पहले बेटा क्या लिखते थे आप, बैड डेब्ट्स लिखते थे, सही है सर। इसमें ऐड करते हैं, क्या ऐड करते हैं sir, new bad debts add कर लेते हैं या फर्दर बैड डेट्स, अच्छा बेटे। और क्या ऐड करते हैं सर, इसमें न्यू प्रोविजन ऐड कर लेते हैं, ठीक है मेरे बच्चे। आगे बात समझ में। तो पहले ये चेक कर लेते हैं कि भाई ये है तो है कितना। तो हमारे पास ये अमाउंट कितना है, ये अमाउंट है आपका एक लाख एक हज़ार रुपये, यह है डेटर की वैल्यू। पहले बैड डेट्स देख लेते हैं, ये दो हज़ार रुपये है, इस दो हज़ार रुपये में से आपने कैलकुलेशन करनी है। तो दो हज़ार रुपये सर लिख लिया, ये आ गया सर आपका two thousand rupees. New bad debts कितना है मेरे बच्चे, न्यू बैड डेट्स है वन थाउजेंड रुपीज़, तो ये अमाउंट कितना आ गया मेरे बेटे, वन थाउजेंड रुपीज़। और न्यू प्रोविजन कितना बनाया था, थ्री थाउजेंड, तो ये थ्री थाउजेंड ये आ गया, टोटल कितना बना सिक्स थाउजेंड। अब इसमें से लेस करना जरा ओल्ड प्रोविजन, ओल्ड प्रोविजन कितना है सर, ओल्ड प्रोविजन चेक कर लो, ओल्ड प्रोविजन कितना है सर, ओल्ड प्रोविजन तो सेवन थाउजेंड है। देखो अब कराना तुमने माइनस, तो सेवन थाउजेंड अब इसमें से माइनस करो तो आंसर क्या आया सर, नेगेटिव वन थाउजेंड आ गया। तो जब मैंने आपको बताया है कि जब कोई चीज़ नेगेटिव आएगी तो वो कहाँ जाएगा, क्रेडिट साइड की तरफ शो किया जाएगा ना। तो यानी कि ये जो क्वेश्चन था दिख सेम रहा था, बट यहाँ पे ओल्ड प्रोविजन की वैल्यू क्या है, ज़्यादा होने के कारण हमें ये ट्रीटमेंट अलग से करनी पड़ रही है। बात समझ रहे हैं? तो अब इसकी ट्रीटमेंट करेंगे कैसे प्रॉफिट एंड लॉस में, सर प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड पे लिखना शुरू करेंगे। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय, पहले लिखेंगे ओल्ड प्रोविजन, सही है जी, जो ओल्ड प्रोविजन है आपका, ओल्ड प्रोविजन कितना है सर, ओल्ड प्रोविजन सर आपको दे रखा है सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो सबसे पहले आपने क्या लिख लिया यहाँ पर, सेवन थाउजेंड रुपीज़, ये आ गया जी sir old provision seven thousand. अब इसमें क्या ऐड करना है सर जी, ऐड नहीं करना, माइनस करना है जी। क्या माइनस करना है, तो लेस करो बेटा, लेस करा आपने new provision, new provision less करा, वो कितना है आपका, वो सर थ्री थाउजेंड रुपीज़ है, तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ माइनस कर लिया तो कितना अमाउंट निकल के आ गया, फोर थाउजेंड रुपीज़। अब इसमें से लेस करो, क्या लेस करना है आपने, यहाँ लेस करना है बैड डेट्स, सही है। तो बैड डेट्स कितने हैं आपके, तो ओल्ड बैड डेट्स चेक करेंगे, तो बैड डेट चेक करो कितने हैं, दो हज़ार रुपये, और न्यू बैड डेट्स कितने हैं, वन थाउजेंड रुपीज़। तो आ जाओ बेटा ओल्ड बैड डेट्स माइनस करते हैं, तो ओल्ड बैड डेट्स माइनस करें तो कितना है, दो हज़ार रुपये, ये कितना आ गया वन थाउजेंड रुपीज़। यहाँ से लेस करेंगे क्या, new bad debts, new bad debts minus करें, न्यू बैड डेट्स कितने हैं, अमाउंट माइनस करने पे two thousand, new bad debts कितने हैं, वन थाउजेंड रुपीज़, तो अमाउंट कितना निकल के आ गया, वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये वन थाउजेंड रुपीज़ आपने कहाँ दिखाया, क्रेडिट साइड पे शो करा। बात समझ रहे हैं सर। अब discount on debtor, very good, यहाँ पर लिखना है to provision discount on डेटर जो आपके पास है वो कितना है सर? वो आपने निकाला है कितना? 1940। तो उसकी वैल्यू आप क्या करेंगे, यहाँ पर दिखाएंगे 1940। क्लैरिटी हो गई। ये इस तरीके से शो अप करना है। अब बैलेंस शीट में कैसे चलेंगे? बैलेंस शीट में बेटा देखो ध्यान से, सेम वही प्रोसीजर, डेटर लिखेंगे। डेटर कितना है आपके पास? डेटर है सर एक लाख एक हज़ार रुपये। ठीक है बच्चे, डेटर एक लाख एक हज़ार रुपये है। अब क्या करना है आपने, इसमें से माइनस करना है। क्या माइनस करना है? सबसे पहले माइनस करने हैं new bad debts. Sir new bad debts minus करने हैं। न्यू बैड डेट्स है कितने, कितने आपके? वन थाउजेंड रुपीज़। तो माइनस करो इसके अंदर से वन थाउजेंड रुपीज़, तो अमाउंट कितना निकल के आ गया? एक लाख रुपए। बात समझ में आ गई? ये एक लाख रुपए। अब इसमें से क्या लेस करना है? इसमें से लेस करना है आपने new provision. Sir new provision check कर लेते हैं। तो न्यू प्रोविजन आपके पास है कितना? सर न्यू प्रोविजन है आपके पास थ्री थाउजेंड। तो ये थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपने यहाँ से माइनस करा, तो ये थ्री थाउजेंड माइनस करा तो वैल्यू कितनी निकल के आ गई? ये सर वैल्यू निकल के आ गई नाइन्टी सेवन थाउजेंड। यहाँ से आपने लेस करना है, क्या लेस करना है sir? Provision for discount on debtor, वो कितना है? नाइनटीन फोर्टी। यहाँ से माइनस करा तो अमाउंट कितना निकल के आ गया? नाइन जी नाइनटीन फोर्टी को नाइन्टी सेवन थाउजेंड से माइनस करते हैं तो ये अलाउड आ गया नाइन फाइव जीरो सिक्स जीरो। ठीक है बच्चे, ये अमाउंट निकल के आ गया। तो इस तरीके से ये चीज़ें ध्यान रखनी है आपने बच्चे कि क्रेडिट साइड और जो है किस तरीके से जो जो चीज़ें आपके पास हैं उसको आपने उस सिचुएशन के हिसाब से इसको सॉल्व करना है। चलिए बेटा एक नई सिचुएशन लेते हैं। अब देखो ध्यान से इस सिचुएशन को समझने की कोशिश करना। देखो ध्यान से, यहाँ पे आपको डेटर दे रखे हैं, सही है सर, बैड डेब्ट्स दे रखे हैं, ठीक है, ये बैड डेब्ट्स हो गए, और discount on डेटर भी दे रखा है और डेब्ट्स भी दे रखा है। अब बड़े ध्यान से समझने वाली बात समझिएगा बच्चे, जब ये सारी चीज़ें आपको इकट्ठी दे रखी हैं तो मेरे बेटे ये जो तीनों की तीनों चीज़ें हैं ये तो क्या हो गई आपको ओल्ड हो गई, और यहीं पर ये सारी चीज़ें अगर आप चेक करेंगे, ये जो चीज़ें दे रखी हैं आपको, बैड डेट्स भी दे रखा है, discount on debts भी दे रखा है, सो ये provision for discount on debt भी दे रखा है और discount on debtor भी दे रखा है। यानी कि सर ये ऊपर भी चीज़ें दे रखी है और नई भी नीचे भी दे रखी है, तो ये न्यू हो गई, यानी कि ऊपर और नीचे कैलकुलेशन है। अब ये ध्यान रखने वाली बात है कि सर डिस्काउंट वर्ड यहाँ पर भी है और डिस्काउंट वर्ड यहाँ पर भी है। अब इस तरीके की सिचुएशन अगर होती है तो आपने उसको किस तरीके से सॉल्व आउट करना है वो समझिए अब ध्यान से। तो सबसे पहले बेटा कैलकुलेशन पार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, डेटर लिखेंगे। तो डेटर हैं कितने, एक लाख एक हज़ार रुपये। इसमें से लेस कर लो, क्या लेस कर लो sir, new bad debts. New bad debts कितने हैं आपके, एक हज़ार रुपये, ये माइनस कर लिया तो अमाउंट कितना आ गया, एक लाख रुपये। इसके ऊपर क्या बनाएंगे, new provision. Sir new provision बना लेते हैं, वो भी लेस करना है। सर न्यू प्रोविजन एक लाख पे कितना बनाना है sir, three percent, three percent बनाना है, तो कितना बन गया थ्री थाउजेंड रुपीज़। अमाउंट कितना आ गया नाइन्टी सेवन थाउजेंड। इस नाइन्टी सेवन पे क्या बनेगा सर, discount on debtor बनेगा। वो discount on debtor कितना है दो परसेंट, वो कितना है नाइनटीन फोर्टी।
बात समझ में आ गया? तो जो अमाउंट निकल के आएगा वो यही होगा नाइन फाइव सिक्स ज़ीरो। अब ये आपके पास दोनों वैल्यूज आ चुकी हैं। ये वैल्यू कितनी है सर? थ्री थाउजेंड रुपीज़ और ये वैल्यू कितनी है? नाइनटीन फोर्टी। यहाँ तक क्लियरिटी हो गई, सही है सर। ये वैल्यू जो निकल के आ गई। अब इसको पुटअप कैसे करना है ये चीज़ समझिए ध्यान से। तो सबसे पहले अब हमने देखना है कि प्रॉफिट एंड लॉस में इसको दिखाना कैसे है। तो प्रॉफिट एंड लॉस में हमें दिखाने से पहले ये कैलकुलेशन आपने चेकआउट कर लेनी है कि ये डेबिट साइड आएगा या क्रेडिट साइड आएगा, तो वो उसके हिसाब से चीज़ें देख के चलनी है। तो यहाँ पर मैं एक बार देख लेता हूँ कि डेबिट साइड आएगा या क्रेडिट साइड आएगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं बच्चे, यहाँ हमारे पास बैड डेट्स हैं, ठीक है, और उस बैड डेट्स में हमें ऐड करना है, सही है, कौन सा new bad debts, new bad debts add करना है सर। और क्या ऐड करना है? न्यू प्रोविजन ऐड करना है, न्यू प्रोविजन, सही है जी। अब चेक कर लेते हैं हमारे पास है क्या। हमारे पास बैड डेप्ट दे रखे हैं टू थाउजेंड रुपीज़, ठीक है, और न्यू बैड डेट्स कितने हैं बेटा? वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये ऐड कर लो बेटा, ये आपके पास आ गया वैल्यू टू थाउजेंड रुपीज़, इसमें ये ऐड करा वन थाउजेंड रुपीज़ और आपके पास न्यू प्रोविज़न ये कितना था? थ्री थाउजेंड रुपीज़, अमाउंट कितना आ गया? सिक्स थाउजेंड। इसमें से लेस करो क्या? ओल्ड प्रोविज़न, ओल्ड प्रोविज़न कितना है? सेवन थाउजेंड रुपीज़, ये कितना वैल्यू आ गई? वन थाउजेंड रुपीज़। अब ये सर ये कहाँ चला गया? सर ये तो क्रेडिट में चला गया क्योंकि माइनस में आ गया, तो क्रेडिट साइड पर बड़े ध्यान रखिए कि जब एंट्री पुट कर रहे हैं तो वो उसको ध्यान रखना है आपने। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे बाय ओल्ड प्रोविज़न। तो पहले आपने ओल्ड प्रोविज़न लिखना है। ओल्ड प्रोविज़न कितना है सर? ओल्ड प्रोविज़न है सर सेवन थाउजेंड रुपीज़। कितना है? सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो सेवन थाउजेंड रुपीज़ लिख लिया। इसमें से क्या करेंगे? लेस करेंगे। क्या लेस करेंगे sir? New provision. New provision कितना है आपका? थ्री थाउजेंड रुपीज़। अमाउंट कितना आ गया? फोर थाउजेंड रुपीज़। सही है जी। अब इसमें से लेस करना है। लेस क्या करना है मेरे बेटे? लेस करना है आपने न्यू बैड डेप्ट्स। पहले बैड डेट्स कर लेते हैं फिर न्यू कर लेंगे। यहाँ से बैड डेट्स माइनस कर लो। बैड डेट्स कितने हैं आपके चेक कर लो। बैड डेट्स है सर टू थाउजेंड रुपीज़, तो आपने बैड डेट्स माइनस कर लिया यहाँ से। तो बैड डेट्स माइनस करिए तो कितने वैल्यू आ गई सर? टू थाउजेंड रुपीज़। और लेस करना है आपने new bad debts, new bad debts ये कितने हैं? वन थाउजेंड रुपीज़। अमाउंट कितना आ गया? वन थाउजेंड रुपीज़। अब बड़े ध्यान से समझो बच्चे, अब हमारे पास डिस्काउंट ऑन डेटर यहाँ भी दे रखा है और डिस्काउंट ऑन डेटर यहाँ भी दे रखा है। तो आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे to provision on discount on debtor. वो कितना है मेरे बच्चे, जो आपका नया है, नया वाला कितना है सर? नाइनटीन फोर्टी। अब इसमें से ना लेस करना है, क्या लेस करना है? Old provision on discount on debtor. वो कितना है मेरे बेटे, चेक कर लो, वो कितना है? वन थाउजेंड रुपीज़। तो वो चीज़ आपने यहाँ से माइनस करनी है। ये आ गया वन थाउजेंड रुपीज़। तो वैल्यू कितनी आ गई? नाइन फोर्टी। बेटा ये ध्यान रखिए आपने कि ओल्ड और न्यू के बारे में आपने ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से आप इसको प्रेजेंटेशन करेंगे, बात समझ रहे हैं, इस तरीके से ये चीज़ दिखानी है। और अब बैलेंस शीट की बात आई। अब बैलेंस शीट में आप सबसे पहले क्या लिखेंगे सर? डेटर।
सही है। अब डेटर की वैल्यू चेक कर लो बेटा, डेटर है एक लाख एक हज़ार रुपये का, तो डेटर आपने लिख लिया कि one lakh one thousand rupees. Clear हो गया। इसमें से लेस करो, क्या लेस करना है सर? आपने करना है new bad debts, new bad debts वो कितने हैं? वन थाउजेंड रुपीज़। माइनस करा तो अमाउंट कितना आ गया? एक लाख रुपए। अब इसमें से लेस करना है, क्या लेस करना है sir? New provision, new provision कितना है? थ्री थाउजेंड रुपीज़, वो माइनस करा तो वैल्यू कितनी आ गई? Ninety seven thousand. अब इसमें से लेस करना है, लेस क्या करना है मेरे बच्चे? इसमें से लेस करना है आपने प्रोविज़न discount on डेटर नया वाला, तो नया वाला कितना है? नाइनटीन फोर्टी, ये नाइनटीन फोर्टी यहाँ से माइनस करा तो आपकी वैल्यू कितनी आ गई? नाइन फाइव ज़ीरो सिक्स ज़ीरो। तो ये इस तरीके से आपने अपनी एडजस्टमेंट को समझने की कोशिश करनी है और उसको सॉल्व आउट करना है। बात समझ रहे हैं? चलिए बेटा अब एक हम नई सिचुएशन को समझने की कोशिश करते हैं। अब ये नई सिचुएशन क्या है, ध्यान से सुनो। यहाँ पर आपको क्या दे रखा है? डेटर दे रखे हैं, ठीक है, बैड डेट दे रखा है। यहाँ पर बेटे आपको discount अलाउड भी गिवन है, बड़े ध्यान से समझिएगा। ये जो discount है ये कौन सा है मेरे बेटे? ये है आपका कैश discount. कौन सा discount है? कैश discount, ठीक है। उसके अलावा आपको क्या दे रखा है? प्रोविजन फॉर discount दे रखा है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स भी दे रखे हैं। तो मेरे बेटे ये जो चीज़ें आपको दे रखी हैं ये सारी की सारी चीज़ें क्या हो गई आपकी? ये आपकी ओल्ड हो गई हैं। बात समझ रहे हैं? अब चेक करते हैं ADJUSTMENT में हमें क्या दे रखा है। हमें ADJUSTMENT दे रखा है, फर्दर बैड डेट दे रखे हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल थ्री परसेंट दे रखा है और प्रोविजन फॉर डिस्काउंटेड डेटर दिख रहा है टू परसेंट। ठीक है बच्चे, ये सारी की सारी चीज़ें मेरे लिए क्या हो गई है? ये न्यू हो गई है। अब हमें कैलकुलेशन करते वक्त इन सब की वैल्यूएशन को निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले बेटा मैं देखता हूँ कि मेरे पास डेटर कितने हैं। सर डेटर हैं आपके एक लाख एक हज़ार रुपये। ठीक है बच्चे, इसमें से मुझे लेस करना है। क्या लेस करना है बेटे? आपने लेस करना है आपका फर्दर बैड डेट्स। ये फर्दर बैड डेट्स कितना है? ये सर फर्दर बैड डेट्स है आपका वन थाउजेंड रुपये। तो आपकी वैल्यू कितनी निकल के आ गई? ये वैल्यू निकल के आ गई एक लाख रुपए। इसके ऊपर आपने क्या बनाना है? प्रोविजन बनाना है। तो लेस करना है आपने न्यू प्रोविजन जो बनाना है वो कितना है मेरे बेटे? ये है आपका थ्री परसेंट। तो थ्री परसेंट आप बनाएंगे तो कितना बनेगा? थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो ये वैल्यू आपकी निकल के आ गई है बच्चे, ये वैल्यू कितनी हो गई? थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, नाउ ये जो माइनस करने के बाद जो वैल्यू निकल के आई, ये वैल्यू निकल के आ गई आपकी नाइन्टी सेवन थाउजेंड। इसके ऊपर आपने क्या बनाना है बेटा? Discount on डेटर। तो लेस करना है आपने प्रोविजन discount on डेटर, वो कितना बनाना है सर? वो टू परसेंटेज बनाना है। ये आपको दे रखा है टू परसेंटेज, इस पर टू परसेंटेज बनाया तो नाइनटीन फोर्टी वैल्यू आ गई। इसको माइनस करने के बाद आपका वैल्यू आ गया नाइन फाइव सिक्स जीरो। तो अब आपके पास इसकी वैल्यू भी निकल के आ गई नाइनटीन फोर्टी। सर अब ये जो चीज़ें आई हैं इसमें एक नई चीज़ आई है discount अलाउड। इसको कैसे यूज़ करना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है, कैसे इसको ADJUSTMENT को सॉल्व करना है, वो चीज़ समझेंगे बेटे ध्यान से। अब बड़े ध्यान से समझो, इसको इस तरीके से लेके चलेंगे कि आपको सॉल्व कैसे करना है और उसकी चीज़ को किस तरीके से सॉल्व आउट करना है। आगे मेरी बात समझ में? अब भी बड़े ध्यान से समझते हैं। तो सबसे पहले बेटे आप चलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे कि बाय ओल्ड प्रोविज़न। तो आपका ओल्ड प्रोविज़न कितना है सर? ओल्ड प्रोविज़न दे रखा है सेवन थाउजेंड रुपीज़। तो सेम क्वेश्चन था, सेवन थाउजेंड रुपीज़ इसमें से लेस करेंगे। क्या चीज़ लेस करेंगे सर? यहाँ पे हमने लेस करनी है आपने न्यू प्रोविज़न, ये आपने न्यू प्रोविज़न माइनस करा, न्यू प्रोविज़न। न्यू प्रोविज़न कितना है सर? सर न्यू प्रोविज़न है थ्री थाउजेंड, तो वैल्यू कितनी निकल के आ गई? फोर थाउजेंड। इसमें से लेस क्या करना है? इसमें से लेस करना है आपने new bad debts, new bad debts, new bad debts कितने हैं आपके? वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये आपने वन थाउजेंड चेक कर लीजिए बेटा, हाँ, वन थाउजेंड रुपीज़। तो ये वन थाउजेंड रुपीज़ ही है। यहाँ से आपने इसको माइनस करा तो वैल्यू कितनी आ गई? थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब ये जो थ्री थाउजेंड रुपीज़ आई है आपकी, इसमें क्या माइनस करना है? इसमें से माइनस करना है आपने बैड डेट्स। तो आपके बैड डेट्स कितने हैं? वो है सर टू थाउजेंड रुपीज़। ये टू थाउजेंड माइनस करा, आपकी वैल्यू कितनी आ गई? वन थाउजेंड रुपीज़। अब बड़े ध्यान से समझो सर, ये तो पुराना प्रोसेस हो गया, बिल्कुल ठीक है। अब ये जो वैल्यू है इसको किस तरीके से सॉल्व करते हैं वो चीज़ समझने की कोशिश करते हैं। देखो मेरे बेटे कि हमारे पास जो भी वैल्यू दे रखी होती है उसके हिसाब से वो चीज़ें आपने एडजस्टमेंट करनी होती है कि आपने ये चीज़ें कैसे करनी है। देखो तो आपके पास जो वैल्यू दे रखी है, ये वैल्यू कितनी है? नाइनटीन फोर्टी दे रखी है ना। तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखिएगा to new provision discount on debtor, discount on debtor जो नया है आपका वो कितना है मेरे बेटे? वो है नाइनटीन फोर्टी। समझ में आ रहा है? ये आपकी वैल्यू कितनी हो गई? नाइनटीन फोर्टी। अब इसमें ना बेटे एक ध्यान रखना कि आपने ऐड करना है। क्या चीज़ ऐड करनी है सर? ये ऐड करना है आपने जो डिस्काउंट अलाउड है, ये आपका एक्सपेंसेस है बेटा इस बार का, तो ये ऐड करना है। तो ये आपका हो गया सर डिस्काउंट अलाउड जो आपने करा वो कितना है? वो है मेरे बेटे फिफ्टीन हंड्रेड। इसको ऐड कर लो, ये ऐड करने पर वैल्यू आ गया थ्री फोर फोर ज़ीरो, ये वैल्यू निकल के आ गई। अब मेरे बेटे ये ध्यान रखिएगा, इसमें से लेस करिएगा कौन से वाला, जो ओल्ड आपका प्रोविजन है डिस्काउंट ऑन डेटर पर, वो कितना है सर? वो हमें दे रखा है one thousand rupees, very good. तो ये आप यहाँ से माइनस करिए, ये माइनस करा तो ये वैल्यू कितनी निकल के आ गई आपकी? ये वैल्यू निकल के आ गई टू फोर फोर ज़ीरो। बात समझ में आ गई? ये ध्यान रखिएगा कि डिस्काउंट अलाउड इस बार इसमें एड अप कर लेना है। बात समझ में आ गई। अब इसका प्रोसेस जो है कहाँ जाएगा? बैलेंस शीट पे चेक करते हैं। अब बैलेंस शीट में आ जाइए। बैलेंस शीट में आप सबसे पहले क्या लिखेंगे सर? डेटर लिखेंगे। डेटर, डेटर कितने हैं सर? डेटर है one lakh one thousand rupees के। इसमें से लेस करना है, क्या लेस करना है सर? इसमें से लेस करना है सर फर्दर बैड डेट्स, ये फर्दर बैड डेट्स माइनस कर लिए वन थाउजेंड रुपीज़ की, तो वैल्यू कितनी निकल के आ गई? ये वैल्यू निकल के आ गई वन लाख। इसमें से लेस क्या करना है सर? लेस करना है आपने प्रोविज़न जो न्यू वाला है, न्यू प्रोविज़न आपने माइनस करना है। न्यू प्रोविज़न कितना था सर? थ्री थाउजेंड रुपीज़, ये माइनस करा कितना आ गया? नाइन्टी सेवन थाउजेंड। और क्या माइनस करना है सर? लेस जो करना है आपने वो करना है सर, जो न्यू आपने जो प्रोविजन बनाया है किसके ऊपर, discount on debtor के ऊपर, वो कितना था सर 1940। तो आपकी वैल्यू कितनी आ गई 95060। बात समझ में आ गया। इस तरीके से आपने इनको एडजस्टमेंट्स को करना है। इसकी प्रैक्टिस करिए, हार्ड वर्क करिए। देखिए बच्चे।